तो आज हम एक ऐसे ड्राई फ्रूट के बारे में बात करेंगे जो कि हर बीमारी में या फिर शरीर के किसी भी प्रकार की कमजोरी को दूर करने में एक बहुत ही लाभदायक ड्राई फ्रूट है, जिसका नाम है खजूर, जिसको अंग्रेजी भाषा में बोला जाता है डेट्स। आज हम जानेंगे कि खजूर का नियमित रूप से सेवन करने में क्या-क्या फ़ायदे हैं, कैसे आप इसका सेवन कर सकते हैं और कितनी क्वांटिटी में आपको ये लेना है। लाभ जानने से पहले जान लेते हैं कि इसमें क्या-क्या तत्व पाए जाते हैं जो कि ये बॉडी के लिए यानी शरीर के लिए इतना लाभदायक होता है। इसमें पाया जाता है potassium, magnesium, iron, calcium, vitamin B six, sugar, carbohydrate, protein और जो 300 के आसपास इसमें कैलोरीज पाई जाती हैं। तो इसलिए ये इतना ज़्यादा गुणकारी होता है। तो आप जानते हैं हम इसके फ़ायदे क्या हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो फ़ायदा है वो है कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। अगर अपनी डाइट में आप चार से पाँच खजूर आप डेली खाते हैं तो ये आपके कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करने में आपकी मदद करता है, क्योंकि खजूर के अंदर ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। दूसरा लाभ जो है वो है हड्डियों को मजबूत रखता है। खजूर में कॉपर, सेलेनियम और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है, जो कि आपकी हड्डियों को मजबूत रखने में या फिर उनसे जुड़े किसी भी प्रकार के रोग को कम करने में, उनसे बचाने में आपकी मदद करता है। इसमें विटामिन के भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपके खून को गाढ़ा होने से रोकता है, जो कि आपको हार्ट अटैक के खतरे से भी बचाता है। और आपकी हड्डियों के लिए जो मेटाबॉलिज्म चाहिए होता है उसको भी रेगुलेट करने में मदद करता है। तो हड्डियों के लिए ये बहुत ही लाभदायक और गुणकारी है। अगला जो फ़ायदा है वो है दिमागी स्वास्थ्य को ठीक रखना। ये एक जो अल्जाइमर नाम की जो बीमारी होती है जिसमें याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, उसको भी ठीक करने में मदद करता है, क्योंकि खजूर के अंदर कोलिन और विटामिन बी होता है, जो कि सीखने और याददाश्त को बढ़ाने के लिए लाभदायक होते हैं। ये जो बच्चे जो अल्जाइमर बीमारी से ग्रस्त होते हैं उनके लिए ये बहुत ही गुणकारी हो सकता है। और ये जो आपके ब्रेन में यानी आपके दिमाग में प्लाक बनने की वजह से आपकी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, उस चीज़ को भी रोकने में आपकी मदद करता है। अगला लाभ है पाचन स्वास्थ्य को यानी डाइजेस्टिव सिस्टम को तंदुरुस्त रखना। खजूर में प्राकृतिक फाइबर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। अगर आप 100 ग्राम खजूर लेते हैं तो उसमें लगभग 8 ग्राम फाइबर होता है। इस प्राकृतिक फाइबर से मल त्याग या फिर बाउल मूवमेंट को नियमित करने और आपके संपूर्ण पाचन स्वास्थ्य को ठीक रखने में या फिर उसको सुधार करने में बहुत ज़्यादा सहायता करता है। जो खजूर होता है वो आपके मल त्याग में यानी जो स्टूल आप पास करते हो उसमें सुधार करता है। अगर मल अगर आपकी बॉडी से अच्छे से निकल जाता है तो दोस्तों यकीन मानिए बहुत सारी बीमारियाँ आपके शरीर से निकल जाती हैं और जो आपका बाउल मूवमेंट है उसको भी सुधार करता है ताकि आप स्वस्थ रह सकें। ये त्वचा यानी स्किन स्किन को भी सुंदर बनाने में ये बहुत लाभदायक होता है। खजूर के अंदर विटामिन सी और विटामिन डी एक बेहतरीन स्रोत में मिलता है, जिनसे आपकी त्वचा कोमल और मुलायम बनी रहती है। खजूर में एंटी एजिंग गुण भी होते हैं। यह मेलानिन नाम का जो हार्मोन्स होते हैं उसको इकट्ठा होने से रोकता है, जिससे कि आपकी त्वचा कोमल और सुंदर बनी रहती है। अब हम जानते हैं कि महिलाओं के लिए खजूर से क्या फ़ायदे होते हैं। ज़्यादातर महिलाओं में स्टार्टिंग से ही जो खून की कमी है शरीर में वो बनी रहती है, हेमोग्लोबिन की कमी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अगर आप में आयरन की कमी है तो आपको अपने रोज़ाना के आहार में खजूर को शामिल करना चाहिए। उचित पोषण के लिए रोज़ाना 100 ग्राम खजूर को चार बार करके खाना चाहिए आपको, जिससे आपके अंदर खून की कमी है उसको कम करने में या फिर उसको पूरा करने में खजूर जो है मदद करता है। स्टडीज़ की रिपोर्ट्स में ये सामने आया है कि खजूर यानी डेट्स पुरुषों की जो यौन क्षमता है यानी जो सेक्स पावर है उसको बढ़ाने में भी कारगर है। खजूर में मौजूद फ्लेवेनाइड और एस्ट्राडियोल स्पर्म काउंट और स्पर्म क्वालिटी बढ़ाने के लिए जिम्मेदार है। एक आदमी नियमित रूप से खजूर खाने से अपनी यौन और शारीरिक शक्ति को बढ़ा सकता है। तो कैसी लगी जानकारी? अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में, अपने परिजनों में शेयर करें ताकि ये इस बारे में जानकारी या फिर जागरूकता फैले लोगों के अंदर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में किसी और नए प्रोडक्ट के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।